हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक तो माई चैनल रिदम आप कैनेडा आज दे वीडियो फिर तो एक इन्फोमेटिव वीडियो है इस वीडियो दे विच मैं दसांगी कि अपा इंडियन पासपोर्ट दे विच अपना नेम की दा सप्लिट करवा सकते हैं क्योंकि जादा तर अपन फ्रेंट फेंडियो के शंच भी प्रम्रमाट एक्त लिफिह न माही कि दॉद आ घंडियो तो तर फोर बार नेम अगने पर दे लेक después करवा लेए अपने पासपोर्ट दे तेड़े मेरे चैनल दे नमेने, प्लीस मेरे चैनल नो सब्सक्राइब करो, वीडियोस नो लाइक एंड शेर करो. सब तो पहला अपां BLS वेबसाइट ओपन करांगे, उनमें सरी दे वीच्छा, ता मैं वैंकूवर ऑप्शन चूज करांगी, प्रोसीड करांगे, तो अपांगर एक प्रोसीड करांगे, उनमें लाइक एक फेमक् थे, प्रोसूज करांगे, ने शीजव करांगे, ने फॉर्म्स एंड अन्यक्सचर ओप्शन्स ते उपर यहन आप फॉर्म्स एंड आन्यक्सचर दे अंडर जिड़ा अपने को लिए अन्यक्सचर इफ फॉर्म है उस दे उते क्लिक करागे उसनु डाउनलोड कर लवांगे मैं वीडियो दे एंड दे विच तो नो दिखावाँगी किस तरह दा हुंदे नो किस तरह फिल किता जान दा है next तो सी document requirements option ते click करने है ते उतो अपा checklist डाउनलोड करनी है हुन अपा online application form फिल करना था उसते लिए अपा इते click करांगे next अपने को लिए इस तरह दा page show हो रहा था इस page ते उते अपा country select करनी है अपा Canada country select करांगे next अपा register करांगे उन अपने याँ details fill out करांगे embassy Vancouver choose करांगे बाकी जो भी तो add details ने हो तुसी fill out कर सकते हो नेम दे विच तुसी अपना first name लिख दो ते surname दे विच अपना last name लिख दो registration करन तो बार तुसी दुबारा वापिस आओगे ते user login icon दे उते click करोगे अपनी information इते fill out करोगे ते login option दे उते click करोगे ताहु next page दे उते तुसी apply for ordinary passport इते click करोगे next page दे उते तुसी choose करोगे applying for options दे विच reissue of passport फिरोदा reason दसोंगे that is change in existing personal particulars वोदी specification की है तुसी की की change करवा रहे हो given name ते surname type of application normal choose करांगे ते type of passport booklet 36 pages उन्हों तुसी next page दे अपनी details fill out करोगे तो अदे जो name है उन्हों तुसी given name section च लिखोगे ते जो भी कौर या सिंग है ओ तुसी surname दे विच लिखोगे gender fill out करोगे then have you ever been known by other names ते no आएगा have you ever changed your name no क्योंकि नाता थो अनू पहला किसे हो नाम दे द्वारा जाने जानदा सी ते नाही तुसी कर दे name change किता सी तुसी त अपना name हुन change करवा रहे हो अपना date of birth फिल आउट करोगे is your place of birth out of India no marital status दस दोगे citizenship वगारा pan card water ID जो भी है तो अड़े को ले तुसी ओ नमबर दस दोगे employment type की है ओ हो एते अपनी दस दोगे प्राइवेट है homemaker है anything है education qualification दस दोगे next option है कि तो अड़ पेरेंट या कोई spouse government job कर देने ता उसते according तुसी option choose करोंगे next is applicant eligible for non-eCR category यह depend करदा हुन देगा age दे उते या education qualification दे उते ता उसते recording तुसी चूज करोंगे मैं yes fill out किता था सी then visible distinguishing mark अगर कोई है ता तुसी थे लिख सकते हो तन अधार number you have to fill this and next तुसी I agree daily yes click करोंगे and then next option देऊ ते click करांगे हुन अपना family details fill out करांगे next हुन तुसी अपनी address details fill out करने आने तुसी अपना Indian address भी देना जड़ा थोड़ी passport दे उते है ते तुसी अपना Canadian address भी दवोंगे इस तो थोड़ी PCC होएगी जड़ी PCC ओ Indian address दे होएगी ते ओदे ली तो अड़ा इंडिया दे विच होना जरूरी नहीं है next तुसी अपनी address details fill out करोगे first is your passport printable address out of India no select करोगे ते अपना Indian address इते लिख दोगे जड़ा भी तो अड़े passport दे उते print है other address details दे विच is your other address out of India इते तुसी yes choose करोगे ते अपना Canadian address fill out करोगे next तुसी emergency contact details fill out करने आने इंदे विच तुसी अपने spouse ता नेम या parents ता नाम दे सकते हो next तुसी identity certificate या previous passport details fill out करने आने first option दे विच no choose करांगे second option दे विच details available तो उसे according तो अड़ा passport number place of issue date of issue the date of expiry fill out कर दो next have you ever applied for passport but not issued no next other details से which criminal proceedings से ना related questions हुन देने जड़े के जादा तर no हुन देने तुसी अपनी situations recording ए फिल आउट कर देने next तुसी जेड़ी वी information fill out किती हो दी सारी summary आ जाएगी तुसी यह नूँ द्वारा सारा read out कर लो जी तो तो उनूँ पता चल जाएगा कि तुसी सारी information सही दिती है अगर कोई भी error है तो तुसी back जाके उनूँ चेंज कर सकते हो next तुसी last दे विच I agree box दे विच click करोगे ते place pension करोगे जित्थे तुसी यह application fill out किती है example जी में issue application एदे विच अपा दसना कि अपा application दे नाल केड़े केड़े document से submit कर वा रहे हैं जिमें first checklist ता उत्थे अपा लिखतांगे yes online application form है yes Indian passport original and copy an extra e proof of current address self attested status in Canada fees photograph इस सारे documents अपा application दे नाल submit कर वा रहे हैं next केड़े अपनो additional documents चाही देने ता एदा जो first part है उन्दे विच आपा yes लिखांगे अगर तुसी married हो ता married certificate लिए यस लिखोंगे बाकी दे जड़े पार्ट सवना दी अपनों जुरूरत नहीं है कि इस करके अपा उते no लिखांगे type b type c ते type d a अपनी application दे लिए not applicable है checklist दे लास्ते ने details to be filled by the applicant है तुसी अपना name लिखोंगे arn number लिखोंगे जड़ा के जदे तुसी online application form submit कर दिने हो ओधो मिल दे तु आनों फिर b ls center केड़े center ते तुसी जा रहे हो ते date मतलब किस date नो तुसी checklist fill out कर देती है वो तुसी date mention कर दोगे ते अपने signature करोंगे next आ गया next year e इंदे विचे तुसी दसना होंदागे कि तुसी केड़े address ते रह रहे हो थोड़े mother next तुसी documents दे नाल application submit करवानी है नेम सप्लिट दे लई चीदे विचे तुसी mention करोंगे के तु आड़े old passport दे विचे तु आड़ा जड़ा नाम सी फुल नेम सी हो सिर्फ given name section दे विच सी हुन तुसी उसनों सप्लिट करवाना चांदे हो उचे ड़ी तुसी application online submit किती है एदा प्रिंट आउट चेक्लिस्ट दा प्रिंट आउट ते ओदे विचे जड़े documents mention ने हो सारे तो अनू print आउट दे वी चाही दे या ते ओदे नाल नाल तो अनू दो हो documents चाही दे एक ता है अधार कार्ड second है तो आड़ा एक कोई भी BCID जी दे विचे तो आड़ा first name ते last name separately mention होवे यह मेरा पुराना पासपोर्ट है जी दे विचे तुसी देख रहे हो मेरा फुल नेम हो गिवन नेम सेक्शन दे विचे ते सरनेम empty है उन यह मेरा new passport है जी नेम सप्लिट application submit करवान तो बाद विच मेंनों मिलिया इंदे विच मेरा given name दे विच मेरा first name है ते surname दे विच मेरा last name है I hope के तो आनों मेरी वीडियो वदिया लगी होवेगी मैं बहुत ही असान तरिके देना सब कुछ explain किता है ता प्लीस मेरी वीडियो नू लाइक करो share करो comment करो